बॉलिवुड सूपरस्टार शाहरुप खान अपनी फिल्म पठान की सफलता के बाद फिल्म जवान को लेकर बिजी है। जहां कुछ ही महीनों में शाहरुप खान की ये फिल्म रिलीज होने जा रही है। हाला कि फिल्म की रिलीज से पहली ही कमाल आर्क खान ने इस पर रियक्ट करना शुरू कर दिया है, वैसे तो वे कई सारी फिल्मों पर अपनी प्रतिक्रियाएं देते रहते हैं और विरोध भी जताते हैं, लेकिन इस बार तो वे हाथ ढोकर शाहरुप खान की फिल्म जवान क के पीछे पड़ गए हैं, क्योंकि उन्होंने बाक टू बाक जवान के खिलाफ ट्वीट किये हैं, जिस पर अब शाहरुप की तरफ से रियक्शन भी सामने आ गया है, दरसन के पिछले कुछ दिनों से शाहरुप खान की जवान के खिलाफ बज़ुबानी करते नजर आ रही हैं, क्योंकि जब उन्होंने इस फिल्म की कहानी को लेकर ट्वीट किया, तो उन्हें एक अंटी पाइरिसी कमपनी से मेल आया, जो जवान पर रेट चिलीज एंडेटेन्मेंट के साथ जुड़ी हुई है, वहीं इस कमपनी से जो मेल के आरके को भेजा गया था, उस मेल को क क्यारके ने स्क्रीनशॉट लेकर अपने सोशल मीडिया पर साजा किया, वहीं उस मेल में क्यारके से अपने सोशल अकाउंट पर से जवान का कंटेंट डिलीट करने की गुजारिश की गई थी, लेकिन क्यारके ने उस कंटेंट को डिलीट करने के बजाए उस मेल का ही स्क्र अपने ट्विटर पर साजह किया और लंबा चोड़ा पोस्त लिखा जहां के आरके ने लिखा सुबह सुबह शारुक खान की कंपनी रेट चिलीज ने मुझे एक लीगल नोटिस भेजा जिसमें मुझसे ट्वीट और जवान की स्टोरी डिलीट करने के लिए कहा गया लेकिन म मैंने उसे स्वीकार नहीं किया है और अब मैं फिल्म की पूरी कहानी बताते हुए एक विडियो जारी करूंगा साथ ही अब मैंने एक सो पसेंट इस फिल्म को बरबाद करने का ठान लिया है और मैं इसके लिए जेल जाने को भी तैयार हूं हालांकि अब देखने वाली बा संजय सेतुपती, सुनील ग्रोवर और दीपिका पादुकोन जैसे सितारे नजर आने वाले हैं जहां इस फिल्म में संजय दत भी कैमियो रोल में नजर आएंगे वही फिल्म जवान को एटली ने डाइरेक्ट किया है हालांकि पहले यह फिल्म 2 जून को रिलीज होने वाली थी लेकिन अब यह फिल्म 7 सितंबर को सिनेमा घ्रों में नजर आएगी जिसके बाद देखने वाली बात यह होंगी कि शारुक की यह फिल्म अब बॉक्स ओफिस पर क्या कमाल दिखाती है वैसे इस फिल्म को लेकर आपका क्या राय है कॉम्मेंट सेक्शन में बताईए और चैनल को सब्सक्राइब करिए